हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं SK VERMA। आज की वीडियो में हम बात करेंगे 6 January 2021 के current affair के बारे में। इस वीडियो में हम राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और राजस्थान से संबंधित बेहतरीन current affair के पर 10 प्रश्नों पर चर्चा करने वाले हैं और इन 10 प्रश्नों पर हम विस्तृत डिटेल से भी चर्चा करेंगे। साथ ही डियर फ्रेंड्स, यदि आप यह वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो आप हमारा ऐप SK Gurukulam play store से डाउनलोड करना नहीं भूलें। इस ऐप पर आपको current affair से संबंधित संपूर्ण जानकारी एक ही जगह मिल जाएगी। इस ऐप के अंदर आपको current affair से संबंधित वीडियोज, क्विज, टेक्स्ट सभी मिलने वाला है। तो जल्दी से हमारा ऐप प्ले स्टोर पर जाकर आप डाउनलोड कर लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दिया हुआ है, वहां से भी आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे हम इस वीडियो के अंदर current affair के 10 प्रश्नों की चर्चा करने वाले हैं और जिस पीडीएफ पर हम ये चर्चा करेंगे, अगर आपको वो पीडीएफ भी चाहिए, आगे आप देखने वाले हैं उस पीडीएफ को, तो वह पीडीएफ भी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से वह पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। उसका लिंक भी, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज 6 January 2021 के current affair की वीडियो को। और कमेंट अवश्य कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए शुरू करते हैं 6 January 2021 के current affair को। आप इस current affair को हमारे ऐप SK Gurukulam पर देख सकते हैं। साथ ही हमारे दोनों YouTube channel SK VERMA Math King और SK Gurukulam पर भी आप यह current affair देख सकते हैं। इसके अलावा आप current affair से संबंधित हमारी मैगजीन SKG पब्लिकेशन के नाम से करंट मासिकी, करंट त्रैमासिकी और करंट चतुर्थ मासिकी निकटतम बुक स्टोर से परचेज कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का current affair. जानते हैं आज के बेहतरीन जो प्रश्न है current affair के उनको। पहला प्रश्न देखिए, हाल ही में किसने जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ ली है? चार ऑप्शन आपके सामने है। First option Ashok Sharma, second option Ravikant, third Pankaj Mithal, fourth Hamid Khan. तो कमेंट करके अपना उत्तर दीजिए। चलिए हम बता देते हैं इसमें से सही जो आंसर है। प्रश्न था हमारा, हाल ही में किसने जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ ली है? तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, पंकज मिथल ने। पंकज मिथल ने यह शपथ ली है, यानी कंबाइंड रूप से जम्मू और लद्दाख के कोर्ट के चीफ जस्टिस की यह शपथ है। चलिए इस क्वेश्चन के बारे में कुछ डिटेल से बातें जान लेते हैं। जम्मू कश्मीर और लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस की शपथ ली पंकज मिथल ने। 4 January 2021 को जस्टिस, जस्टिस पंकज मिथल को केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख के कॉमन हाई कोर्ट का नया मुख्य न्यायाधीश चीफ जस्टिस नियुक्त किया गया है।
न्यायाधीश पंकज मिथल की नियुक्ति हाल ही में मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल की सेवानिवृत्ति के बाद की गई है। यानी इनसे पहले जो मुख्य न्यायाधीश थे वह गीता मित्तल थे और इनको जो शपथ दिलाई है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने मुख्य न्यायाधीश मित्तल को शपथ दिलाई है। तो यहाँ आपके सामने कुछ प्रश्न बन जाते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट प्रश्न तो यही जो दिया हुआ है कि हाल ही में जम्मू कश्मीर और लद्दाख के कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन बने हैं, तो पंकज मिथल बने हैं। इसके अलावा प्रश्न ये बन जाता है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है, तो मनोज सिन्हा है। और किसके स्थान पर पंकज मिथल ने शपथ ली है, तो गीता गीता मित्तल के स्थान पर। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो, स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, यूपीएससी लेवल का क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। निम्न कथनों पर विचार करें। फर्स्ट कथन दिया हुआ है, हाल ही में उड़ीसा वन विभाग ने पेंगोलिन के अवैध शिकार और व्यापार की जांच के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्मों की सख्त निगरानी की आवश्यकता पर बल दिया है। सेकंड कथन है, इंडियन पेंगोलिन और चीनी पेंगोलिन पेंगोलिन की आठ प्रजातियों में से ऐसी दो प्रजातियां हैं जो भारत में पाई जाती हैं। थर्ड कथन है, इंडियन पेंगोलिन को इंडो इंडियन पेंगोलिन को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ International Union for Conservation for Nature IUCN की लाल सूची में संकटग्रस्त, जबकि चीनी पेंगोलिन को गंभीर संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। तो तीन कथन आपके सामने है, आपने विचार करना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। एक कथन सही है या एक से ज़्यादा है। आपको लगता है पहला कथन सही तो ऑप्शन ए लगाएं, दूसरा कथन सही तो बी लगाएं, दूसरा और तीसरा दोनों लग रहे हैं तो सी लगाएं, और सभी कथन सही है तो ऑप्शन नंबर डी लगाएं। चलिए आपके सामने ये प्रश्न है, विचार कीजिए, आंसर दीजिए, क्या कुछ इसका आंसर रहने वाला है। इस प्रश्न का आंसर बताने से पहले हमारे ऐप के बारे में बता देते हैं कि आप प्ले स्टोर से हमारा ऐप एस के गुरुकुलम करंट अफेयर 2021 इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यह इसका लोगो दिया हुआ है। इस ऐप पर आपको वीडियो, टेक्स्ट और क्विज तीनों चीज़ें मिल जाएगी, यानी करंट अफेयर आपको तीन रूपों में यहाँ मिल जाएगा। चलिए हमारे प्रश्न पर चलते हैं, देखते हैं इसका क्या आंसर रहने वाला है। तो प्रश्न नंबर दो जिसमें तीन कथन दिए हुए, तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर डी सही होने वाला है क्योंकि तीनों ही कथन सही हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। कुछ डिटेल से जान लेते हैं इनके बारे में क्या कुछ है। तो देखिए, देखिए, पेंगोलिन के अवैध शिकार और व्यापार की जांच के लिए सख्त आदेश दिए ओडिशा सरकार ने। यह जो पिक्चर आप देख पा रहे हो ये पेंगोलिन की है। हाल ही में ओडिशा वन विभाग ने पेंगोलिन के अवैध शिकार और व्यापार की जांच के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्मों की सख्त निगरानी की आवश्यकता पर बल दिया है। इंडियन इंडियन पेंगोलिन और चीनी पेंगोलिन पेंगोलिन की आठ प्रजातियों में से ऐसी दो प्रजातियां हैं जो भारत में पाई जाती है। इंडियन पेंगोलिन एक बड़ा चिंटीखोर है जिसकी पीठ पर सल्कनुमा संरचना की 11 से 13 पंक्तियां होती है। इंडियन पेंगोलिन की पूंछ के निचले हिस्से में एक टर्मिनल स्केल मौजूद होता है जो चीनी पेंगोलिन में नहीं मिलता है। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस है। कीटभक्षी पेंगोलिन निशाचर होते हैं जो अपनी लंबी जीभ का प्रयोग करके चींटियों को और दीमक को आहार के रूप में यूज करते हैं। और इंडियन जो पेंगोलिन है व्यापक रूप से शुष्क क्षेत्रों, उच्च हिमालय एवं पूर्वोत्तर को छोड़कर शेष भारत में पाया जाता है। यह जो प्रजाति है बांग्लादेश में, पाकिस्तान में, चीन में, सॉरी पाकिस्तान में, नेपाल में, श्रीलंका में पाई जाती है। और जबकि चीनी पेंगोलिन पूर्वी नेपाल में हिमालय की तलहटी क्षेत्र, हिमालय की तलहटी क्षेत्र, भूटान, उत्तर पूर्वी बांग्लादेश और दक्षिणी चीन में पाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि यह विश्व के ऐसे स्तनपायी हैं जिनका बड़ी मात्रा में अवैध व्यापार किया जाता है। खासतौर पर पूर्व तथा दक्षिणी पूर्वी एशियाई देशों जैसे चाइना, चीन, वियतनाम में इन इसके मांस का व्यापार तथा स्थानीय उपभोग जैसे जैसे कि प्रोटीन स्रोत और पारंपरिक दवा के रूप में इस इस्तेमाल के लिए इनका अवैध शिकार किया जा रहा है और इसी शिकार के कारण ये विलुप्त होने के कगार पर हैं। लास्ट में इसके बारे में एक अच्छी जानकारी दी है। इंडियन पेंगोलिन को अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, International Union for Conservation of Nature IUCN IUCN की लाल सूची में संकटग्रस्त, जबकि चीनी पेंगोलिन को गंभीर संकटग्रस्त की श्रेणी में रखा गया है। इन दोनों प्रजातियों को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के भाग वन की अनुसूची फर्स्ट के तहत सूचीबद्ध किया गया है। तो यह इस न्यूज़ से संबंधित कुछ बातें थी, इस पर्सन से संबंधित। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो। किस देश की सरकार ने हाल ही में बड़ा फैसला लेते हुए अफगान शरण शरणार्थियों अफगान रिफ्यूजीज़ की लिस्ट में अवैध रूप से शामिल लगभग दो लाख लोगों की नागरिकता सिटीजनशिप को रद्द किया है? तो वह कौन सा देश है? भारत है, बांग्लादेश है, तालिबान है, पाकिस्तान है। तो आपने इसका उत्तर देना है। इसका उत्तर जानने से पहले हमारे ऐप के बारे में जान लीजिए। यदि आप करंट अफेयर से संबंधित टेस्ट, क्विज और वीडियोज़ देखना चाहते हैं और सभी परीक्षाओं के लिए, चाहे वह एसएससी है, चाहे रेलवे है, चाहे यूपीएससी है, बेहतरीन करंट अफेयर का संकलन चाहते हैं तो प्ले स्टोर से अभी हमारे app S K Gurukulam current affair download कीजिए। चलिए इस प्रश्न के आंसर को देखते हैं, क्या कुछ है इसका आंसर। तो हालाँकि इंडिया ने भी सिटीजनशिप के लिए रूल निकाले थे, लेकिन ये जो बात कह रहा है कि इस देश की सरकार ने हाल ही में बड़ा फैसला लेते हुए अफगान शरणार्थियों, अफगान रिफ्यूजीज़ की लिस्ट में अवैध रूप से शामिल लगभग दो लाख लोगों की नागरिकता सिटीजनशिप को रद्द किया है। तो वह जो देश है पाकिस्तान है, पाकिस्तान यह देश है। चलिए कुछ डिटेल से बातें जान लेते हैं। पाकिस्तान ने किया लगभग दो लाख अफगान शरणार्थियों की नागरिकता को रद्द करने का फैसला, यानी अफगानिस्तान सरकार ने दो लाख से ज़्यादा अफगानी नागरिकों की नागरिकता को क्या कर दिया है, रद्द कर दिया है। क्या है डिटेल से जानते हैं। देखिए, पाकिस्तान की सरकार ने हाल ही में बड़ा फैसला लेते हुए अफगान शरणार्थियों, अफगानिस्तान रिफ्यूजीज़ की लिस्ट में अवैध रूप से शामिल लगभग दो लाख लोगों की नागरिकता सिटीजनशिप को रद्द कर दिया है। पाकिस्तान के गृह मंत्री के मुताबिक उनकी सरकार के पास लगभग पंद्रह लाख अफगान शरणार्थियों का आंकड़ा है, जिन्हें पाकिस्तान की सरकार ने कानूनी दर्जा दिया हुआ है, जबकि इस समय लगभग आठ लाख ऐसे अफगानी शरणार्थी हैं जो पाकिस्तान में फर्जी तरीके से अपने पहचान पत्र बनवाकर अवैध तरीके से रह रहे हैं। इन्हीं अवैध इन्हीं अवैध अफगानिस्तान शरणार्थियों में से लगभग दो लाख की नागरिकता को सरकार ने क्या कर दिया है, पाकिस्तान सरकार ने कैंसिल कर दिया है। चलिए आगे देखिए, ये शरणार्थी आए कैसे थे इसके बारे में। 1990 के दशक के दौरान अफगानिस्तान में गृह युद्ध के हालात बन गए थे, जिससे जिसके उपरांत वहाँ तालिबान सत्ता में आ गया था और पश्चिमी शक्तियों के दखल के बाद 2001 में अफगानिस्तान तालिबान की सत्ता से बाहर हो गया, जिसके उपरांत तालिबान ने हिंसा का रास्ता अपना लिया और नाटो व लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई अफगानिस्तान सरकार पर उसने आक्रामक नीति अपनाई हुई है। हालाँकि अमेरिका तालिबान से शांति समझौता करके अपने सैनिक अफगानिस्तान से निकालने की कोशिश कर रहा है। तो ये जो तालिबानी आतंकवाद है लगभग उसी समय से चल रहा है। अब शरणार्थी कौन होता है? तो शरणार्थी वो इंसान होता है जो उत्पीड़न, युद्ध या हिंसा के कारण अपना देश छोड़कर किसी दूसरे देश में रहने के लिए जाता है। ऑर्डर के नाते वापस अपने मुल्क में लौटना नहीं चाहता। किसी देश में मौजूद राजनीतिक, धार्मिक, सांप्रदायिक उत्पीड़न के कारण भी लोग शरणार्थी बनते हैं। सीरिया, अफगानिस्तान, दक्षिणी सूडान, म्यांमार और सोमालिया जैसे देशों में शरणार्थी संकट काफ़ी विकट है। और इंटरनेशनल एक्ट बना हुआ है उन्नीस सौ इक्यावन का। उन्नीस सौ इक्यावन उन्नीस सौ इक्यावन का शरणार्थी कन्वेंशन एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय कानून है जो शरणार्थियों को परिभाषित करता है तथा उनके अधिकारों को भी बताता है। शरणार्थियों की स्थिति से संबंधित सन उन्नीस सौ इक्यावन में कन्वेंशन को शरणार्थी कन्वेंशन, रिफ्यूजी कन्वेंशन या जिनेवा कन्वेंशन भी कहा जाता है। और इसी कन्वेंशन के मुताबिक इस पर दस्तखत करने वाले देशों में, देशों पर शरण देने वाले व्यक्तियों के सभी कानूनी सुरक्षा, सहायता और सामाजिक अधिकारों का पालन करना अनिवार्य होता है। यहाँ आपको यह भी बात ध्यान रखनी चाहिए कि इंडिया ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। मौजूदा वक्त में टोटल एक सौ छियालीस देश हैं जिन्होंने इस पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। भारत ने न तो शरणार्थी कन्वेंशन उन्नीस सौ इक्यानवे पर दस्तखत किए हैं और न ही शरणार्थी कन्वेंशन से जुड़े उन्नीस सौ सतासठ के प्रोटोकॉल पर, यानी इंडिया इससे अभी तक बाहर बनकर रहा हुआ है। चलिए next question, question number four screen पर आप देख पा रहे हो, सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। तो फर्स्ट कथन है, योग्यता और ज़रूरतों पर आधारित कार्यक्रम के तहत उच्च शिक्षा में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति की संख्या बढ़ाने के लिए ब्रिटेन में मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया गया है। और दूसरा, अक्टूबर 2008 में मलाला को पाकिस्तानी तालिबान ने स्कूल से घर जाते समय सिर में गोली मार दी थी। और तीसरा कथन, मलाला ने भारतीय बच्चों के अधिकार कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी के साथ 10 अक्टूबर 2014 को नोबेल शांति पुरस्कार साझा किया। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है आपको यह बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है। आपको लगता है दूसरा और तीसरा कथन सही है तो ऑप्शन ए लगाएँ। आपको लगता है पहला दूसरा कथन सही है तो ऑप्शन बी लगाएँ। आपको लगता है ओनली तीसरा कथन सही है तो सी लगाएँ। और आपको लगता है तीनों कथन सही है तो ऑप्शन नंबर डी लगाएँ। तो चलिए विचार कीजिए और आंसर दीजिए।
चलिए हम बता देते हैं आपको इस प्रश्न का आंसर क्या रहने वाला है। तो इस प्रश्न का जो आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी रहेगा। ऑप्शन नंबर सी, केवल कथन तीसरा सही है यहाँ पर। तो यहाँ आपको देखना चाहिए कि कथन फर्स्ट में बोल रहा है योग्यता और ज़रूरतों पर आधारित कार्यक्रम के तहत उच्च शिक्षा में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति की योजना बढ़ाने के लिए ब्रिटेन ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया। तो यहाँ ब्रिटेन नहीं होगा, यह एक्ट अमेरिका ने पारित किया है। तो और दूसरा कथन अक्टूबर 2018 में, तो यहाँ अक्टूबर 2018 में सॉरी 2008 में मलाला के पाकिस्तान पाकिस्तानी तालिबान ने स्कूल से घर जाते समय सिर में गोली मार दी थी। तो ये घटना जो है 2008 की नहीं है, 2012 की है, 2012। और तीसरा जो कथन है, मलाला ने भारतीय बच्चों के अधिकार कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी के साथ 10 अक्टूबर 2014 को नोबेल शांति पुरस्कार साझा किया। तो ये सही है, मलाला और कैलाश सत्यार्थी दोनों को 10 अक्टूबर 2014 को नोबेल का शांति पुरस्कार दिया गया था। तो ओनली कथन तीसरा सही है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा भी। चलिए कुछ बातें डिटेल से बता देते हैं क्या कुछ है इसमें। Malala Yousafzai scholarship act pass किया अमेरिकी संसद कांग्रेस ने, यानी अमेरिका में संसद नहीं बोलते कांग्रेस बोलते हैं। योग्यता और ज़रूरतों पर आधारित कार्यक्रम के तहत उच्च शिक्षा में पाकिस्तानी महिलाओं के लिए छात्रवृत्ति की संख्या बढ़ाने के लिए अमेरिका अमेरिकी कांग्रेस ने मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप एक्ट पारित किया है। तो यह एक्ट किसने पारित किया है? अमेरिका ने पारित किया है। नेक्स्ट, इस विधेयक को संयुक्त राज्य अमेरिका के सीनेट ने 1 जनवरी को ध्वनि मत से पारित किया था। यह विधेयक अब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, देखिए अभी तक डोनाल्ड ट्रंप के ही हस्ताक्षर चलेंगे, तो जो बाइडेन के अभी तक शुरू नहीं होंगे क्योंकि इसमें वक्त लगेगा अभी शपथ लेने के बाद तक। तो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के पास हस्ताक्षर के लिए व्हाइट हाउस जाएगा, जिसके बाद ये कानून की शक्ल ले लेगा। इस बिल के अंतर्गत United States Agency for International Development USAID को पाकिस्तान की उच्चतर शिक्षा छात्रवृत्ति कार्यक्रम के तहत कम से कम 50 प्रतिशत छात्रवृत्तियां पाकिस्तान की महिलाओं को 2020 से 2022 तक अकादमिक विषयों की श्रेणी में और मौजूदा पात्रता के अनुसार प्रदान करनी होगी। यह इस एक्ट का प्रावधान है, इसका रूल है। साथ ही अक्टूबर 2012, ये ध्यान रखिएगा जो हमने कथन गलत किया था उसके बारे में डिटेल है यहाँ। अक्टूबर 2012 में मलाला को पाकिस्तानी तालिबान ने स्कूल से घर जाते समय सिर में गोली मार दी थी। 2008 के अंत में उन्होंने पाकिस्तानी तालिबान के विरोध में विरोध के बावजूद महिलाओं और लड़कियों की शिक्षा तक शिक्षा तक पहुंच बनाने के लिए काम करना शुरू कर दिया था। और मलाला ने बच्चों और युवाओं के दमन के खिलाफ संघर्ष और सभी बच्चों को शिक्षा के अधिकार के लिए संघर्ष के लिए और भारतीय बच्चों के अधिकार कार्यकर्ता कैलाश सत्यार्थी के साथ 10 अक्टूबर 2014 को नोबेल शांति पुरस्कार साझा किया। मतलब मलाला को और कैलाश सत्यार्थी को दोनों को सामाजिक कार्यों के लिए 10 अक्टूबर 2014 को नोबेल शांति पुरस्कार मिला है। और जो घटनाक्रम की हम चर्चा कर रहे थे, मलाला ने 2008 से तो शुरू कर दिया था अपना मतलब शिक्षा का एजेंडा, जो जो भी लड़कियां पिछड़ी हुई थी जिनको तालिबान शिक्षा नहीं देने दे रहा था, तो उनके लिए 2008 में तो एक तरीके से ये मुहिम शुरू की और 2012 में उसे मलाला को आतंकवादियों ने, तालिबानियों ने सिर में गोली मारी थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव पर चलते हैं। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो प्रश्न को, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। भारत सरकार, पश्चिम बंगाल सरकार और विश्व बैंक ने 5 जनवरी 2020 यानी कल ही कोलकाता पश्चिम बंगाल में एक अंतर्देशीय जल परिवहन अवसंरचना में सुधार के लिए कितने करोड़ डॉलर का की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं? चार ऑप्शन है, दस डॉलर, दस पॉइंट पाँच डॉलर, ग्यारह डॉलर, ग्यारह पॉइंट पाँच डॉलर। चलिए इस प्रश्न का आंसर आपको बता देते हैं। सही आंसर है दस पॉइंट पाँच डॉलर, दस पॉइंट पाँच डॉलर। कुछ डिटेल से बातें बता देते हैं। भारत सरकार, पश्चिम बंगाल सरकार और विश्व बैंक ने 5 जनवरी 2021 को कोलकाता पश्चिम बंगाल में अंतर्देशीय जल परिवहन अवसंरचना में सुधार के लिए 10.5 करोड़ डॉलर की परियोजना पर हस्ताक्षर किए हैं। पश्चिम बंगाल जो है, पश्चिम बंगाल अंतर्देशीय जल परिवहन रसद और स्थानिक विकास परियोजनाओं से हुगली नदी पर, हुगली नदी आपको पता है कोलकाता के पास है, हुगली नदी पर यात्री और माल की आवाजाही सुविधाजनक हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो। सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। कथन फर्स्ट है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 5 जनवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कोची मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित की तथा प्रधानमंत्री ने नीली अर्थव्यवस्था को बदलने, तटीय अवसंरचना को सुधारने तथा मरीन इकोसिस्टम को संरक्षित करने के लिए तटीय क्षेत्र विकास की बहुमुखी योजनाओं को रेखांकित किया। और दूसरा जो कथन है, नीली क्रांति का संबंध पशुपालन से है। तो आपको इस प्रश्न का आंसर बताना है। आपके सामने स्क्रीन पर ऑप्शन दिए हुए हैं। आपको लगता है पहला कथन सत्य है, दूसरा असत्य, तो ऑप्शन ए लगाएं। आपको लगता है पहला असत्य है, दूसरा सत्य, तो ऑप्शन बी लगाएं। आपको दोनों कथन सत्य लग रहे हैं तो ऑप्शन सी लगाएं, और दोनों कथन असत्य लग रहे हैं तो ऑप्शन नंबर डी लगाएं। चलिए इसका आंसर आपको बता देते हैं। यहाँ ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा, पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत है। दूसरा कथन गलत क्यों है? क्योंकि नीली क्रांति का संबंध पशुपालन से नहीं है, मछली पालन से है। तो डिटेल से जानते हैं क्या कुछ है इसके आंसर में। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 5 जनवरी 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कोची मंग, कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित की तथा प्रधानमंत्री ने नीली अर्थव्यवस्था को बदलने, तटीय अवसंरचना को सुधारने तथा मरीन इकोसिस्टम को संरक्षित करने के लिए तटीय क्षेत्र विकास की बहुमुखी योजनाओं को रेखांकित किया। तो ये तो कथन वन था, सही है। और दूसरा कथन नीली क्रांति का संबंध मछली उत्पादन से है, तो ये समझ में आ गया होगा आपको। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, थोड़ा सा फास्ट करते हैं। स्क्रीन पर आपको प्रश्न दिखाई दे रहा है, तो प्रश्न पढ़िए। हाल ही में किस बैंक ने बचत खाता खोलने के लिए वीडियो केवाईसी सुविधा का शुभारंभ किया है? आईडीबीआई बैंक ने, पीएनबी बैंक ने, एसबीआई बैंक ने और एचडीएफसी बैंक ने। किसने किया है जल्दी से बताइए। चलिए हम बता देते हैं आपको क्या आंसर होगा इसका। इसका जो सही आंसर होने वाला है आईडीबीआई बैंक ने। तो इसके बारे में जानकारी लेते हैं कि क्या कुछ है इस पर्सन से संबंधित इन्फॉर्मेशन, तो ध्यान से देखिएगा इसे। बचत खाता खोलने के लिए वीडियो केवाईसी सुविधा का किया शुभारंभ किसने? आईडीबीआई बैंक ने। तो आईडीबीआई बैंक ने बचत खातों के लिए वीडियो केवाईसी खाता खोलने वीएओ की सुविधा शुरू करने की घोषणा की है। अब इस सुविधा के माध्यम से कोई भी ग्राहक अपने घर या कार्यालय में बैठे वीडियो केवाईसी के जरिए बचत खाता खोल सकता है, क्योंकि इसके लिए अब उन्हें शाखा में जाकर कोई भी फार्म भरने की आवश्यकता नहीं होगी। वीडियो केवाईसी घर पर रहकर आसानी से बचत खाता खोलने का एक त्वरित और आसान तरीका है। साथ ही ये सुनिश्चित करता है कि बचत खाता खोलने की ऑनलाइन प्रक्रिया पूरी तरह से सुरक्षित, सरल, तेज़ी से समाप्त हो जाएगा। और ये थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा कि ऑनलाइन प्रक्रिया पूरी तरह से सुरक्षित है और सरल है और तेज़ी से है, और यानी फटाफट काम समाप्त हो जाता है, जल्दी से कार्य समाप्त हो जाता है, इसलिए है। और केवाईसी के लिए शाखा जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और आईडीबीआई के वर्तमान में जो सीईओ हैं राकेश राकेश शर्मा है। और आईडीबीआई बैंक का जो मुख्यालय है वह मुंबई के अंदर है, मुंबई महाराष्ट्र में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट देखिए। निम्न में से सत्य है। फर्स्ट ऑप्शन, कोवैक्सीन भारत की एकमात्र स्वदेशी कोरोना वैक्सीन है। ऑप्शन नंबर दो, भारत बायोटेक कंपनी द्वारा इस वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान एनआईवी के सहयोग से विकसित किया गया है।
आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही है। आपको लगता है पहला कथन सही है तो ऑप्शन ए लगाएँ, आपको लगता है दूसरा कथन सही है तो ऑप्शन बी लगाएँ, आपको लगता है दोनों कथन गलत है सी लगाएँ, और दोनों सही लगते हैं तो ऑप्शन नंबर डी लगाएँ। चलिए विचार कीजिए और आंसर दीजिए। तब तक हम आपको हमारे ऐप के बारे में बता देते हैं। हमारा ऐप SK Gurukulam current affair 2021 आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आपको वीडियो, टेक्स्ट और क्विज के रूप में करंट अफेयर मिल जाएगा। चलिए इस प्रश्न का आंसर बता देते हैं आपको। यहाँ ऑप्शन नंबर डी सही होगा, दोनों ही कथन सही है। पहला कथन था कोवैक्सीन भारत की एकमात्र स्वदेशी कोरोना वैक्सीन है, तो बिल्कुल सही है। देखिए कोवैक्सीन भारत में निर्मित हो रही है और भारत में ही, भारत के अंदर ही विकसित हो रही है, मतलब निर्मित भी और भारत के अंदर विकसित भी। लेकिन कोविशील्ड जो है भारत में निर्मित हुई है, विकसित नहीं हुई, क्योंकि विकसित वो हुई है ब्रिटेन में, एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के सहयोग से। सेकंड कथन देखिए, भारत बायोटेक कंपनी द्वारा इस वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान एनआईवी के सहयोग से विकसित किया गया, तो बिल्कुल सही है। वहीं कोविशील्ड की बात करें तो कोविशील्ड को जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ पुणे में विकसित किया जा रहा है, निर्मित किया जा रहा है, विकसित एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के सहयोग से ब्रिटेन में किया गया है, निर्मित, सॉरी विकसित किया गया है ब्रिटेन में, निर्मित इंडिया में की जा रही है। चलिए इससे संबंधित कुछ बातें पढ़ लेते हैं। हालांकि कल के करंट अफेयर में भी हमने इससे संबंधित चर्चाएं की थी, फिर भी देख लीजिए क्या कुछ है। हाल ही में, ये अच्छी लाइन है, ध्यान दीजिएगा। हाल ही में drug controller general of India DCGI ने देश में कोरोना वायरस के विरुद्ध वैक्सीन के सीमित उपयोग के लिए कोविशील्ड और कोवैक्सीन को मंजूरी दे दी है। कोविशील्ड, कोवैक्सीन और बी एन टी एक सौ बासठ बी टू ने केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन C D S C O के समक्ष आपातकालीन उपयोग हेतु मंजूरी के लिए आवेदन किया था। कोवैक्सीन भारत की एकमात्र स्वदेशी कोरोना वैक्सीन है और भारत बायोटेक कंपनी द्वारा इस वैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान एनआईवी के सहयोग से विकसित किया गया है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न नंबर नौ। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, स्क्रीन पर पढ़ें इस प्रश्न को। हाल ही में हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा स्थित अंतर्राष्ट्रीय रामसर वेटलैंड पोंग बाँध में बांध में कई विदेशी प्रवासी पक्षियों की मौत होने पर भोपाल स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान ने इसकी सैंपल की जांच की राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान द्वारा अपने जांच के निष्कर्षों में किस वायरस के होने की पुष्टि की है, यानी कौन सा वायरस? देखिए अभी घटनाक्रम चल रहा है, न्यूज़ देखी होगी आपने, काफ़ी कौवे, कौवों के अलावा अन्य पक्षी जो कि एक तरीके से मृत पाए गए हैं, तो उनमें कौन सा वायरस मिला है? तो चार ऑप्शन है, corona virus, ninja virus, bird flu virus H five N one और एच फाइव पक्षी वायरस। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है। चलिए हम बता देते हैं आपको। यहाँ आपका ऑप्शन नंबर जो है सी बिल्कुल ठीक होगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। चलिए कुछ डिटेल से जानते हैं इसके बारे में कुछ और बातें। हाल ही में मध्य प्रदेश, राजस्थान और पंजाब, सॉरी पंजाब और हिमाचल प्रदेश के साथ केरल में पिछले कुछ दिनों में ही सैकड़ों पक्षियों की मौत के मामले सामने आए हैं। और हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में स्थित अंतर्राष्ट्रीय रामसर वेटलैंड पोंग बांध में कई विदेशी प्रवासी पक्षियों की मौत होने का होने पर भोपाल स्थित, ये ध्यान रखिएगा, भोपाल स्थित भोपाल स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान ने इसकी सैंपल की जांच की है और राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान द्वारा अपने जांच के निष्कर्षों में bird flu virus H five N one के होने की पुष्टि की गई है। राजस्थान एवं मध्य प्रदेश में कई कौवों की मौत होने पर इसकी जांच हेतु सैंपल भेजे जाने पर राष्ट्रीय उच्च सुरक्षा पशु रोग संस्थान द्वारा बर्ड फ्लू की पुष्टि की गई है। केरल में अलापुझा और कोट्टायम जिलों में बर्ड फ्लू के मामलों की पुष्टि हुई है। साथ में ही इसके साथ ही गुजरात के जूनागढ़ में बतख, टिटहरी, बगुला समेत तिरपन पक्षियों की मौत में भी बर्ड फ्लू की आशंका व्यक्त की गई है। देखिए बर्ड फ्लू को कुछ और भी बोला जाता है, एवियन इन्फ्लुएंजा, एवियन इन्फ्लुएंजा। तो एवियन इन्फ्लुएंजा को बर्ड फ्लू के नाम से जाना जाता है। यह खतरनाक वायरल संक्रमण इंसानों और पक्षियों को अधिक प्रभावित करता है। एवियन इन्फ्लुएंजा पहली बार 1997 में हांगकांग से रिपोर्ट किया गया था। तो ये भी ध्यान रखिएगा, पहली बार जो ये बीमारी वायरस देखा गया था, कहाँ देखा गया था? 1997 के अंदर हांगकांग के अंदर। यह वायरस खाद्य के रूप में उपयोग किए जाने वाले पक्षियों जैसे मुर्गियां, टर्की, बटेर, गिनी फाउल आदि सहित पालतू और जंगली पक्षियों की कई प्रजातियों को प्रभावित करता है। और सबसे ज़्यादा जो है, सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला bird flu virus H five N one है, जिससे इंसान और पक्षियों की मौत भी हो सकती है। H five N one virus मुर्गी पालन के लिए विशेष रूप से घातक साबित होता है। तो आजकल आपने देखा होगा मुर्गी पालन पर एक बार रोक, वो मुर्गी पालन पर रोक नहीं, नॉन वेज पर रोक लगाई गई है। सामान्यतः यह वायरस पक्षियों में पाया जाता है, लेकिन यह मानव सहित अन्य स्तनधारियों को भी संक्रमित कर सकता है। जब कोई व्यक्ति संक्रमित मुर्गियां या अन्य संक्रमित पक्षियों के संपर्क में आता है तो वह इस बीमारी से संक्रमित हो जाता है। तो कुल मिला के फिलहाल H one H five N one, ये शब्द याद रखें, एच फाइव एन वन यह पूछा जा सकता है, बर्ड फ्लू के अंदर ये वायरस है। तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन स्क्रीन पर देख पा रहे हो आप, सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। बेहतरीन प्रश्न है, खास तौर से जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उन्हें तो इस प्रश्न का आंसर दे ही देना चाहिए। फर्स्ट कथन है विलियमसन, प्रश्न दस है, सही विकल्प का आपको चुनाव करना है। फर्स्ट कथन है विलियमसन न्यूजीलैंड के लिए टेस्ट में सबसे तेज सात हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। सेकंड कथन है न्यूजीलैंड की तरफ से सात हजार टेस्ट रनों का आंकड़ा पार करने वाले केन विलियमसन महज तीसरे बल्लेबाज हैं। उनसे पहले रोस टेलर और पूर्व कप्तान स्टीफन फ्लेमिंग ऐसा कर चुके हैं। और तीसरा कथन है सबसे कम पारियों में सात हजार टेस्ट रन पूरा करने के मामले में केन विलियमसन ने पोंटिंग और मियांदाद को पीछे छोड़ दिया है। आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन सही है। तो चलिए विचार कीजिए, जो क्रिकेट को पसंद करते हैं उनको तो उत्तर देना मालूम होगा। तो यहाँ ऑप्शन नंबर जो डी है आपका सही होगा, सभी कथन सही हैं जी। न्यूजीलैंड के लिए टेस्ट में सबसे तेज सात हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज बने केन विलियमसन। न्यूजीलैंड की तरफ से सात हजार टेस्ट रनों का आंकड़ा पार करने वाले केन विलियमसन महज तीसरे बल्लेबाज हैं। उनसे पहले रोस टेलर और पूर्व कप्तान स्टेफिन, स्टीफन फ्लेमिंग ऐसा कर चुके हैं। और सबसे कम पारियों में सात हजार रन पूरा करने के मामले में केन विलियमसन ने पॉन्टिंग और मियांदाद को पीछे छोड़ दिया है। तो डियर फ्रेंड्स, हमारे ऐप के बारे में बता देते हैं। आप इस तरह की current affair की वीडियो को देखना चाहते हैं, टेक्स्ट देखना चाहते हैं, क्विज लगाना चाहते हैं, अपने करंट अफेयर को चेक करना चाहते हैं, तीन रूपों में, टेक्स्ट के रूप में, क्विज के रूप में, वीडियोज के रूप में स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, तो आप हमारा app S K Gurukulam current affair 2021 play store से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न थे आज के जो हमने इस वीडियो में किए। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, हमारा app S K Gurukulam play store से प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। और जिस पीडीएफ पर हम ये पढ़ा रहे हैं आपको, अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक लेने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाएं अथवा कमेंट करें। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।